पॉलिटिकल पार्टी लोगों के साथ बैठके चर्चा कर रही है कि हम स्कूल कैसे सुधारेंगे मैं समझता हूं कि भारत की आजाद भारत के 75 साल में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि चुनाव के पहले कोई पॉलिटिकल पार्टी आके जनता के साथ ये चर्चा करेंगे स्कूल कैसे सुधारेंगे बच्चों का भविश्य कैसे बनाएंगे अभी तो मौका एक दूसरे को गाली देने का आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस को गाली दे, कॉंग्रेस बीजेपी को गाली दे, बीजेपी आम आदमी पार्टी को हम लोग इन सारी चीजों से अलग हैं, हमें राजनीती नहीं आती करने हैं मैं बार-बार ये बोलता हूँ, डाली गलोज उनके confusing में में को स्कूल बनाने आते हैं, स्कूल बनाने हैं तो मिर से बना लो, मिर को बुला लो मैं आपके बच्चों को रोजगार दे सकता हूँ रोजगार चाहिए तो मुझे बुला लो राजनीती चाहिए तो उन लोगों को बुला लो बुंडागर्दी चाहिए तो उन लोगों को बुला लो ये इस तरह का महौल पहली बार देश में देखने को मिला है कि किसानों के साथ समवाद हो रहा है टीचर्स के साथ समवाद हो रहा है पेरेंट्स के साथ समवाद हो रहा है पहली बार ऐसे हो रहा है और गुजरात के अंदर शिक्षा पे बडोदा में ये पहला समवाद हो रहा है लेकिन मुझे दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इ लोगोंने booking करने की कोशिश की, दिल्ली से केजरिवाल जी आ हरे हैं, हमारी टीम ने booking की, पेरेंट्स के टीचर्स के साथ समवाद करेंगे, इन्होंने हमने एक जगे बुक की, इन्होंने उसके मालिक को फोन करके धमका दिया, खबरदार जो केजरिवाल जी के लिए बुकिंग दी दूसरी जगे बुकिंग की उसको भी खबरदार तेरा जगे कैंसल की चौदवी जगे में नवनीत काका को प्रणाम करता हूँ बहुत बहुत वो सामने उदर बैठें आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस देश के अंदर नवनीत काका जैसे लोग हैं उन्होंने हमें हॉल दिया और उन तेरा लोगोंने हमें आशिरवाद दिया जब उनसे बात की वो तेरा लोग खुब गालियां दे रहे हैं उनकी पार्टी को बोले इस तरह से धमकी देना ठीक नहीं है बोले हम आपके साथ हैं लेकिन हिम्मत हिम्मत नहीं और यह बहुत तंग करते हैं लोगों को तो आज उन तेरा लोगों का आशिरवाद है नवनीत का का आशिरवाद है कि हमारे पास ये हॉल है ये लोग सोचते हैं ये देश इतना कमजोर है कि धमका देंगे तो यहाँ पे शिक्षा पे समवाद नहीं होगा शिक्षा पे समवाद भी होगा स्कूल भी अब गुजरात के ठीक होंगे प्राइवेट स्कूल भी ठीक होंगे सरकारी स्कूल भी ठीक होंगे बच्चों का भविश्य भी बनेगा, ये रोक सके तो रोक ले